अब हम आगे का जो लेसन है वो इसमें कंटिन्यू करेंगे, ठीक है? चलो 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 चलो, किसान ने कहा। यहाँ कहीं मैं एक पिंजरा रख गया था, देखें तो उसमें कुछ फंसा है या नहीं? अब किसान ने क्या किया कि जो पिंजरा था उसमें क्या रखा था? मछली रख दी थी, है ना? और जाल में खरगोश को फंसा दिया था। अब वो कहाँ ले जा रहा है उसको? पिंजरे के पास ले जा रहा अपनी पत्नी को, है ना? कि उसमें देखें तो कुछ फंसा है या नहीं। वह पिंजरे के पास गया। उससे, उसमें से उसने मछली निकाल ली थी। अब उसने ये काम तो पहले ही कर लिया था कि वहाँ से उसने मछली को निकाल लिया था और पिंजरे में मछली को डालकर खरगोश को वहाँ पर रख गया था, ठीक है? कहाँ पे? जाल में फंसा गया था। पत्नी बोली, अरे, यह क्या? अब पत्नी को बहुत आश्चर्य हुआ, अरे, यह क्या? खरगोश पकड़ने के पिंजरे में मछली कैसे आ गई? अब उसने कहा कि ये तो खरगोश पकड़ने का पिंजरा है, इसमें मछली कैसे फंस गई? किसान ने कहा, इसमें हैरान होने की क्या बात है? क्या तुमने ज़मीन पर चलने वाली मछलियाँ कभी नहीं देखी? किसान अब को तो अब यहाँ पर उसको बेवकूफ़ बनाना ही था, क्योंकि वो ये बात सारे गाँव में ढिंडोरा पीट देगी, किसान को बहुत अच्छे से पता था। तो उसको बेवकूफ़ बनाने के लिए उसने ये सब प्लान किया था। अब उसने कहा कि क्या तुमने ज़मीन पर चलने वाली मछलियाँ कभी नहीं देखी? पत्नी ने कहा, हाय हाय, मैं तो कुछ भी नहीं जानती, ना कभी देखा, ना जाना। दोनों नदी के किनारे पहुँचे, वहाँ मछली पकड़ने का जाल पड़ा था। किसान ने जाल उठाया, उसमें खरगोश फंसा हुआ था। पत्नी ने मुँह फाड़ दिया। अब पत्नी ने क्या किया? मुँह फाड़ दिया मतलब अरे आश्चर्य से उसका मुँह खुल गया कि जाल में खरगोश फंसा हुआ है। हे भगवान, आज यह सब क्या हो रहा है? मछलियों के जाल में खरगोश मिल रहे हैं। अब उसने कहा, हे भगवान, ये सब क्या चल रहा है? मछलियों के जाल में खरगोश मिल रहे हैं। हैं? अब मछलियों के जाल में खरगोश मिलेगा तो किसी को भी आश्चर्य होगा। किसान ने हंसकर कहा, तुम बड़ी भोली हो, क्या तुमने कभी जल खरगोश नहीं देखा? किसान ने कहा, क्या तुमने जल खरगोश नहीं देखा? पत्नी ने कहा, नहीं, मैं तो कुछ भी नहीं जानती, ना कभी कुछ देखा, ना जाना। फिर वे उस जगह जा पहुँचे जहाँ खजाना दबा पड़ा था। किसान ने खोदकर घड़ा निकाला। ढेरों अशर्फियाँ उसमें से निकालकर झोले में डाल ली। दोनों घर की ओर चल पड़े। चलते चलते वे जमींदार की कोठी के पास से निकले। उन्हें वहाँ भेड़ों की आवाज़ सुनाई दी। पत्नी बुदबुदाई। पत्नी बुदबुदाई मतलब अपने मन में बोली, कितनी भयानक आवाज़ है। जब हमें डर लगता है तो हम अपने मन में मन में अपने आप में, अपने आप से कुछ कहते हैं, कितनी भयानक आवाज़ है। किसान बोला, भाग चलो यहाँ से। किसान ने कहा, भाग चलो, निकलो यहाँ से जल्दी। भूत चिल्ला रहे हैं। दोनों हाफते हाफते घर पहुँचे। किसान ने अशरफियाँ छिपा दी। पत्नी को खूब समझा दिया। अशरफियों की बात उसे किसी से नहीं करनी चाहिए। अब उसने किसान ने क्या किया? खूब पत्नी को समझा दिया कि अशरफियों वाली बात किसी से नहीं करनी। पर पत्नी क्या ऐसा कर सकती थी? नहीं। पत्नी ने अब यहाँ वचन तो दे दिया मतलब वादा कर लिया। पत्नी ने पक्का वचन दे दिया मतलब प्रॉमिस किया अपने पति से, लेकिन पत्नी के पेट में बात कहाँ पचती? उसने अपनी पड़ोसिन को पूरा किस्सा सुना दिया, बता दिया, उसने पूरा किस्सा अपनी पड़ोसिन को बता दिया। गाँव भर में बात फैल गई। अब पड़ोसिन ने दूसरे को, दूसरे ने तीसरे को, ऐसे करके पूरे गाँव में बात फैल गई। किसान को अशरफियों से भरा खजाना मिल गया है। शाम होते खबर जमींदार तक पहुँची। अब शाम हो गई, खबर जमींदार तक पहुँच गई। उसने किसान को बुला भेजा। उसने किसान से पूछना शुरू कर दिया। अब किसान को तो पहले से ही पता था, इसलिए उसने सारी प्लानिंग पहले से कर रखी थी कि जमींदार तक बात ज़रूर पहुंचेगी और मुझे उसे क्या बोलना है, जमींदार से क्या बताना है, वो उसने पहले ही प्लान करके रखा था। किसान ने उत्तर दिया, कौन सा खजाना हुजूर? किसको खजाना मिला है? जमींदार ज़ोर से बोला, बहुत बनो नहीं, मुझे सब मालूम है। तुम्हारी औरत ने स्वयं लोगों को बता दिया है। स्वयं मतलब खुद से, उसने खुद लोगों को बता दिया है। ज़्यादा बनो मत अब। किसान ने बड़ी सरलता से कहा, उसकी तो क्या कहूँ हुजूर, वह तो ऐसी बातें करती है जो ना कभी देखी कि कभी किसी ने देखी ना सुनी। जमींदार ने किसान की पत्नी को बुलाया और कहा, रात को क्या हुआ था? सब ठीक ठीक बताओ। पत्नी बोली, हुजूर, सबसे पहले हम जंगल में गए। अब उसने अपना किस्सा बताना शुरू किया। वहाँ पेड़ों पर कचौरियाँ लगी थीं। कचौरियाँ आसमान से गिरी थीं। मेरे घर वाले ने अपनी आँखों से देखा है। इसके बाद हमने खरगोश पकड़ने वाला पिंजरा देखा, उसमें मछली फंसी थी। फिर हम नदी के किनारे गए, वहाँ मछलियाँ पकड़ने वाला जाल पड़ा था, उसमें एक खरगोश फंसा पड़ा था। हमने खरगोश निकाल लिया। नदी से ही थोड़ी दूरी पर मेरे घर वाले को खजाना दबा पड़ा मिला।
हमने खजाना भी निकाल लिया, अशरफियाँ थैलों में डाल ली, घर की ओर चल पड़े। रास्ते में जब हम आपके कोठी के पास पहुँचे तो भूत ने हमारा पीछा किया। अब उसने पूरा किस्सा जो था वो नरेट करके, पूरी स्टोरी को नरेट करा यहाँ पर। उसने जो जो देखा था और किसान के दिमाग की यहाँ पर हमें दाद देनी पड़ेगी। किसान ने किस तरह से उसको मात देने के लिए कैसा प्लान किया था। उसको पता था कि उसकी पत्नी यही बात करेगी, ठीक है, जो मैं बताऊँगा। तो उसने किस तरह से अपने दिमाग को यहाँ पर चलाया और ऐसे ही मुसीबत में हमें अपने दिमाग को चलाना है है ना। जमींदार से रहा नहीं गया, वह पाँव पटक कर बोला, निकालो इसे, पागल कहीं की। फिर उसने किसान से कहा, जाओ अपने घर जाओ। किसान घर लौट आया, वह सुख चैन से रहने लगा। वह चतुराई से काम न लेता तो मारा जाता। हमें इस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है कि जब हमें किसी भी मुसीबत का पता हो पहले से तो हमें अपने दिमाग से काम लेना चाहिए, है ना। उस जल्दबाजी में आकर कोई भी काम नहीं करना चाहिए। जैसा कि किसान ने अपनी चतुराई से, मतलब बुद्धिमानी से, कैसे अपनी पत्नी, बेवकूफ पत्नी को कैसे रास्ते पर लाया, वो यहाँ पर इस कहानी में बताया गया। ऐसा ही हमें अपनी लाइफ में करना है, है ना, कि अगर हम कोई ना कोई मुसीबत में कभी ना कभी तो फंसते हैं, तो हमें वहां पर जल्दबाजी ना करते हुए अपने दिमाग से, अपनी चतुराई से, है ना, उस काम का हल ढूंढना है। ठीक है, टेक केयर, have.